खबरधार से हैं जहां जिले के ग्राम देदला में हुए अंधी हत्या का खुलासा हुआ है जानकारी मिलेगी काका जगदीज की करोडों की जमीन को हडपने के लालच में सगे भतीजे सुभब वजजमाई माखर ने शड़यंत रचकर हत्या को अंजाम दिया था जहां 80,000 रोपय में सुपारी देकर हत्या कराई गए हत्या को अंजाम देने वाले सभी आरोपी पुलिस की गिरफ्त में आ चुके हैं पुलिस को सूचना हुई कि मांडव रोड देदला फाटे पर इस्तितमर तक जगदीज पिता गुलाब सिंग राजपूत उम्र 43 वर्स 89 ग्राम बेदला के सूने मकान में उसका शाव खून से लटपत पढ़ा हुआ है सुचना पर कोतवारी थाना पुलिस में ततकाल पहुँचकर गटना स्थल का बारिकी से निरिक्षड किया और मौके पर एफसल अधिकारी ने भी निरिक्षड कर साक्ष एकत्रित किये जहां जानकारी हुई कि मृतक जगदीज की अग्चाद आरोपियों के द्वारा रात में रस्थी से गला दबा कर और सर पर किसी भारी वस्तु से चोट पहचा कर उसकी हत्या की गई है जहां बाद में मृतक जगदीज की मा आहिल्या भाई की रिपोर्ट से थाना कोथवाली पर अपराध दर्ज किया गया जिसके बाद हत्यारे बेटे और जवाई को पुलिस ने इग्रफतार कर लिया है जाब मृधर बाईस को रात्य में एक प्रफतार कर लिया है इससे यह पता चला कि उसकी हत्या जो है रसी से गला दवाके और एक भारी वस्तु से उसका सिर्फे कई सारे बार रखे इसकी हत्य की गई इसके बाद मामली की गंभीरता को दिखती हुए से मनपूली से दिख्षव महद है एडिशने स्पिसाव और फिन मार दर्शन में एक टीम लठित की गई इसमें खोतवाली पी आई उसके लोग बैस साइबर से इसमें पता चला कि जो उसका भतीजा है सगबतीजा सुभं और उसका जीजा माखन यह दोना ही मास्टा माइंट थी इनने ही इसकी हत्या की साजी रशी हुई थी और इनने दो लड़के अमन और अर्जुन इंको हायर करके शुपारी देखे इसको इनकी हत्या करवाई थी इसके लिए उनने 10 जार रुपे एडवांस भी दिये थी सरसुविधायक्त प्राकर्दिक सुन्दर्दा से ओठ प्रोध राजवाटी का विवाखर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन दिन पार्टी, जन मासा सहित आन्यकारिक्रमों के लिए विवाखर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मध्य वातानुकूलित राजवाटी का मेरजगार्डन के साथ हमारा पता है राजवाटी का मेरजगार्डन, नैशनल हाइवे, जूला मोर, भुंटहा, रिवा, अधिक चानकारी के लिए संपत करें 98270-04251